नमस्कार साथियों, और सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने currentheaven के यूट्यूब चैनल पर। आशा करते हैं बेहतरीन होंगे। और आज हम लोग का एक नया चैप्टर, एक नया अध्याय शुरू होगा मैथ में, तो आप लोग फटाफट शेयर कर देना एक बार। जिन ब-, जिन भाई बहन के पास ये क्लास पहुंच जाएगा मेरे भाई, आपका शुक्र अदा करने से वह नहीं चुकेंगे, है ना। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, और आप हमें अंत तक सुनिएगा, एक एक चीज़ को हम समझाते हुए चलेंगे और बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। यह पूरी गारंटी हमारी है, पूरा दावा करते हैं। अगर आप किसी भी क्लास को इस बिना स्किप किए हुए शुरू से लेकर अंत तक देखते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं बनाएंगे अब मैं क्लास को, अब 45 मिनट मैक्सिमम रखेंगे, 50 मिनट तक, क्योंकि मैथ के क्लास 50 मिनट नहीं पढ़ोगे तो क्या ही पढ़ोगे ना। तो आप लोग अंत तक बने रहना। एक बार सभी बच्चों को गुड आफ्टरनून, सभी बच्चों को राम राम, राम राम, महादेव। देखो भाई, यह तो रुद्राक्ष बाहर ही आ गया प्रभु जी का। चलो चलो भाई, अब हाँ, अब हम लोग आज पढ़ने वाले जो हैं time and work पढ़ने वाले हैं। हाँ, सभी को गुड आफ्टरनून मेरे भाई। चलिए ठीक है भाई, देख लो उंगली कटी है, लेकिन आपके सामने हार नहीं मानेंगे मेरे भाई। इसी उंगली से, कटे हुए उंगली से मैं लिखूंगा, क्योंकि जब मम्मी की तबीयत ख़राब होती है तो काम तो खुद ही करना पड़ता है भाई। थोड़ा सा सारी चीज़ें करते हुए मैं आपको पूरा पढ़ाने का प्रयास करूँगा। और एक दो बार नहीं, उंगली तो कटने की आदत हो गई भाई, कटती रहती है। खैर, हम लोग आज पढ़ने वाले हैं time and work, यानी कार्य और समय। कार्य और समय। और जो बच्चे कल बोल रहे थे सर थोड़ा बड़ा लिखिएगा, बिल्कुल निश्चिंत रहिए आप, उसके लिए मैं एक ही सवाल, एक ही न्यूमेरिकल बोर्ड पे लिखूंगा, जिससे कि डिजिटल नहीं बच्चों ना थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है भाई कि वह इस लाइटिंग, इतनी ज़्यादा लाइटिंग की वजह से वो आपको वर्ड थोड़ा सा धुंधला सा दिखता है ना, तो उसके लिए भी मैं कुछ करूँगा बहुत जल्द ही। कार्य और समय, कार्य और समय, क्योंकि डिजिटल बोर्ड लेने के लिए अभी इतने तो सेल्फ हो नहीं पाता है कि 10 लाख का 20 लाख का डिजिटल बोर्ड लिया जाए। खैर भविष्य में निश्चित है लग ही जाएगा, लेकिन खैर अभी जो है उससे काम चलाते हैं हम लोग, बेहतरीन पढ़ते हैं बच्चों। देखिए बच्चों, आज हम लोग कार्य और समय आपको बता देते हैं। यहाँ से एक नंबर आपका तय है यूपी टेट में, और मैक्सिमम कह लो तो 2 नंबर कहीं ना कहीं से घुमा के time and work की तरह आ जाता है। और सुपर टेट में भी एक क्वेश्चन आपका यहाँ से तय है, तो एक क्वेश्चन के लिए हम कम से कम आपको 8 या 9 लेक्चर लेकर आएंगे, जितने भी चले आज कम से कम 8 या 9 क्वेश्चन हम लोग करेंगे, जिसके माध्यम से आपको बेसिकली हर टाइप के प्रश्न हम लेते चलेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं भाई। देखना, कार्य और समय में बहुत अपने आप में एक रिलेशन जैसे माँ माँ में होता है, माँ बेटे में होता है, पति पत्नी में होता है, है ना, तो सेम उसी प्रकार का रिलेशन कहीं ना कहीं जो बहुत प्यार भरा होता है, ये दोनों के बीच में होता है कार्य और समय। आपको कार्य अपना जो टोटल वर्क आपका आएगा देखते चलिएगा, चीज़ें समझ में आती चलेंगी। जैसे हमने कहा राम है जो किसी काम को पंद्रह दिन में करता है, और एक श्याम है मेरे भाई, एक राम है और एक श्याम है जो सेम उसी काम को <clears throat> जो सेम उसी काम को कितने दिन में करता है, दस दिन में करता है। राम एक काम को पंद्रह दिन में करता है और श्याम उसी काम को दस दिन में करता है। यह बात नहीं पूछी गई। पहले आप उस तरह से देखेंगे थोड़ा सा, जिस तरह आप हम लोग स्कूलिंग के समय करते थे, एक क्लास सिक्स या फिर फिफ्थ का या न्यूमेरिकल है, जितने time and work के हैं, फिफ्थ क्लास एनसीईआरटी का जो मैंने ट्यूशन के समय पढ़ाया है, आज ही पढ़ाता हूँ बच्चों को, तो वो चीज़ें इसमें दिखती हैं। अगर आप एट तक के न्यूमेरिकल मतलब एट तक के एनसीईआरटी मैथ की बुक सॉल्व कर लेंगे तो शायद आपको बहुत बेहतरीन तरीके से तैयार हो जाए। लेकिन बच्चों को इस तरह नहीं बताएंगे जैसे हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सॉल्व करेंगे। हम बच्चों को थोड़ा सा डिटेल में बताते हैं और किस प्रकार बताते हैं पहले हम लोग देख लेते हैं। वैसे देखिएगा, जैसे हम कहते थे ना इन, आ, उस समय जब हम लोग मानते थे, माना जो काम है ना कुल, जो काम है वह एक इकाई है, जो काम है कुल काम, काम एक इकाई है। आपने मान लिया कि एक इकाई काम है। जब एक इकाई काम है मेरे भाई, तो आप बताना जो राम महोदय जी हैं, जो राम हैं महोदय जी, वह पूरे एक काम को पंद्रह दिन में करते हैं, फिफ्टीन डेज या डे है। जो राम महोदय हैं वो किसी एक काम को कितने दिन में करते हैं, फिफ्टीन डेज में करते हैं। एक इकाई को फिफ्टीन डेज लगाते हैं करने में, <coughs> फिफ्टीन डेज लगाते हैं करने में। सेम अगर मैं कह दूं एक इकाई पंद्रह दिन में कंप्लीट करते हैं तो एक दिन में इन्होंने कितना काम किया, तो आप कह देंगे एक बटा पंद्रह काम इन्होंने एक दिन में किया। ठीक है, इस तरह आपने देखा एक दिन का इनका कार्य निकल के आ गया। सेम इसी प्रकार से श्याम महोदय जी हैं, वो उसी सेम काम को, एक काम को, वो टोटल उनका एक काम जो है वह टेन डेज में करते हैं, टेन डेज में करते हैं एक इकाई के काम को। तो एक दिन में कितने काम करेंगे, टेन डेज में करते हैं तो एक दिन में यानी कि वन डे में एक बटे दस इकाई लगाएंगे। इस प्रकार से करेंगे। तो हमको बताना है अगर दोनों मिलकर साथ में करते हैं तो वह काम वो कितने दिन में निपटा देते हैं। तो हम क्या करेंगे, दोनों का एक एक दिन का काम हम लोग ऐड कर लेंगे। एक दिन में या इसका एक इकाई काम, यह कितना आ रहा है वन डे में, ये इतना काम किया, एक दिन में ये इतना काम किया, दोनों की एक एक दिन की कार्य कितनी होगी, तो कह देंगे एक बटे पंद्रह प्लस एक बटा दस, यानी कि निकल के आ जाने वाला है तीन। एलसीएम ले लीजिए, पंद्रह और दस का कितना आ जाएगा, यहाँ पे तीन आएगा और यहाँ पे दो आ जाएगा और नीचे तीस आ जाएगा, यानी कि दस तिया तीस, यहाँ पे तीन आ जाएगा और पंद्रह दूना तीस, यहाँ पे दो आ जाएगा। ठीक है, दो प्लस तीन प्लस दो पाँच बटे के तीस, पाँच बटे तीस यानी कि पाँच छः तीस मेरे भाई, यानी कि एक बटे छः आ गया। ये एक बटे छः यह बता रहा है कि दोनों का, दोनों अगर मिल के किसी काम को करते हैं तो एक दिन में एक बटे छः कार्य करेंगे, समझ रहे हैं ना, यानी कि दोनों जब मिलकर कार्य करते हैं तो एक दिन में एक बटे छः कार्य करेंगे। वन मिनट, अगर दोनों मिल के कार्य करते हैं तो एक दिन में एक बटे छः कार्य को वह निपटाएंगे। यह इनका आया है वन डे का, वन डे का, वन डेज का यह वर्क आया है दोनों का, यानी कि श्याम का और राम का दोनों साथ में, ये एक दिन का काम दोनों अगर साथ करते हैं तो एक बटा छः कार्य करेंगे। तो बताना तो हमको यह है ना कि वह एक काम को मिलकर साथ कितने दिन में करेंगे, क्योंकि इसी एक काम को अकेले या राम जो है पंद्रह दिन में निपटा रहे थे और यह श्याम जो है दस दिन में निपटा रहे थे, लेकिन अब क्या है दोनों इसी काम को साथ में करते हैं तो वही काम मतलब एक दिन में अगर वह करते हैं एक बटे छः में, तो बताइए उस एक काम को दोनों मिलकर कितने दिन में ख़त्म करेंगे। जब हम कह दें टोटल वर्क है हमारा एक इकाई और दोनों मिलकर किसी काम को एक बटे छः दिन में करते हैं, तो बताना दोनों मिलकर इस एक इकाई के काम को कितने दिन में करेंगे, छः दिन में करेंगे। कितने दिन में करेंगे, छः दिन में ही निपटा देंगे। मेरे भाई टोटल वर्क अपान में उनका एफिशिएंसी या फिर उनका समय, क्योंकि यह समय ही तो है, यह हमारा क्या है, यह इनका वर्क है, इतना काम वो करते हैं एक दिन में और हमारे पास एक इकाई कुल काम है। जैसे मार्केट में अगर आपने एक टॉफ़ी लिया पाँच रुपए का है, तो आपने दुकानदार से पूछा कि जब एक टॉफ़ी हम पाँच रुपए में ले रहे हैं तो पूरे इस डब्बे में अगर सौ टॉफ़ी है तो कितने रुपए का पड़ेगा। मान लो कि पाँच रुपए के हिसाब से ही वो बताएगा तो आप सौ में पाँच से गुणा करोगे। लेकिन अगर आपको पहले से पता है कि यह सौ रुपये की जो डब्बे वाली टॉफ़ी है ये इसमें एक रुपये, एक रुपये की मतलब एक टॉफ़ी पाँच रुपये की मिलती है, यह सौ रुपये वाले डब्बे की टॉफ़ी एक टॉफ़ी पाँच रुपये की मिलती है। अगर हमने कहा कि बताओ एक टॉफ़ी कितने की है, तो आप क्या करोगे, सौ रुपये की डब्बे में चाहे जितनी टॉफ़ियाँ हो, यानी कि आपको पता है कि अगर सौ रुपये पाँच रुपये की एक टॉफ़ी है तो सौ रुपये में कितनी टॉफ़ी आएगी, तो पाँच दूना दस कर दोगे आप। पूरे डब्बे वाली टॉफ़ी को एक टॉफ़ी से आप मल्टीप्लाई डिवाइड करा दिए तो पता चल गया कि सौ रुपये में बीस टॉफ़ी उसमें भरी हुई है, यानी कि बीस टॉफ़ी का वह डब्बा है।
ये चीज निकल के आया ना। सेम उसी प्रकार से जब राम और श्याम का एक दिन का वर्क हमको पता है और टोटल वर्क पता है, तो यह नहीं पता चल जाएगा कितने दिन में उन्होंने किया काम, पता चल जाएगा ना, क्योंकि टोटल वर्क तो हमारा एक इकाई है और दोनों मिलकर किसी एक दिन में एक बटे छः कार्य करते हैं, तो टोटल कार्य बटे एक बटे छः कार्य मिलकर आ जाएगा उनका समय। अब यहाँ से अगर ये चीज़ें प्रोसेस है पूरा का पूरा बचपन वाला जब हम स्कूल के समय करते थे। अब थोड़ा सा हम आपको एक और प्रयास करते हैं, आपको एक फार्मूला बताते हैं, ध्यान से देखिएगा, और उस फार्मूले से हम इस क्वेश्चन को निपटाएंगे। अभी <coughs> सेकेंडों में बच्चों, सच बता रहे हैं, आप सेकेंडों में उड़ाने लग जाएंगे क्वेश्चन को। विश्वास ना हो तो आप अंत में देखना, आप ब्रह्मास्त्र आपके हाथ में लग जाएगा, ठीक है ना। चलिए, अगर हम कह दें बच्चों कि जो आपका टाइम होता है, मतलब जो आपका समय होता है, टाइम यानी टाइम होता है, टाइम में अगर हम गुणा कर देते हैं एफिशिएंसी यानी योग्यता का, आपका एफिशिएंसी का, टाइम में अगर एफिशिएंसी का गुणा करते हैं यानी कि समय में गुणा करते हैं योग्यता का, कितने आप योग्य हो, कितने आप एफिशिएंट हो किसी काम को करने में। कोई बच्चा है किसी काम को दस दिन लगा देता है, लेकिन आप उसे मतलब दस घंटे लगा देता है, तो और आप जो हैं एक ही घंटे में उसको निपटा देते हैं, तो किसकी एफिशिएंसी ज़्यादा हुई, आपकी एफिशिएंसी ज़्यादा हो गई, है ना। तो इसी प्रकार से जब टाइम और एफिशिएंसी का यानी कि समय और योग्य का, योग्यता का, योग्यता का अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलता है हमको, टोटल वर्क मिलता है, टोटल वर्क मिलता है। और बस इसी एक फार्मूले से यानी कि कुल काम, कुल काम था, कुल काम मिलेगा। और सिंपल भाई मैं बता दूं ना, सिर्फ इस एक फार्मूले से time and work की जितने भी क्वेश्चन आते हैं सब निपटाओगे, और इस फार्मूले की भी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ट्रेंड में आ जाओगे तो। मस्त तरीके से लगाते चलोगे, लाजवाब, उसके आंसर भी आपको धरा धरा सा दिख जाएगा। ऐसे ही एक क्वेश्चन आ गया ना एग्जाम में तो आप कहोगे अरे वाह मेरा तो एक नंबर तो फिक्स हो गया। इस प्रकार से, क्योंकि एक नंबर बहुत आज के ज़माने में, आज के समय देख लें तो एक नंबर मतलब कि समझ लो कि बहुत ज़्यादा नंबर है, आज हज़ारों संख्या से पीछे रहोगे आगे रहोगे, एक नंबर एक्स्ट्रा और थोड़ा सा कम पाने का मतलब यह हुआ। अब देखना अगर आपसे पूछता है समय बताओ, समय, तो आप क्या करोगे, समय निकालने के लिए यानी कि टाइम निकालने के लिए, टाइम निकालने के लिए आप क्या करेंगे, कुल यानी टोटल वर्क में, टोटल वर्क में यानी कि कुल समय में, कुल समय में, थोड़ा सिखाने में बस मुझे थोड़ा समय लगेगा बच्चों, फिर उसके बाद देखना क्वेश्चन पे आ जाएंगे। इसके बाद टोटल यानी कि टाइम यानी कि समय आप बता रहे हो, टोटल समय बता दो कितना लगा, तो टोटल वर्क यानी कुल समय बटे योग्यता यानी कि एफिशिएंसी, कितने एफिशिएंट हैं यानी कि योग्य हैं आप, इस तरह से यह समय आ गया। अगर आप समय निकालने को कहे तो, जैसे अभी हमने देखा था, अगर कहे एफिशिएंसी बता दो यानी योग्यता बता दो, अगर एफिशिएंसी निकालने को दे दे तो आप क्या करोगे, योग्यता यानी एफिशिएंसी को इधर ही रहने देंगे, समय से फिर भाग लगाएंगे टोटल वर्क में, तो टोटल वर्क अपान में टाइम, यह निकल के आता है फॉर्मूला। अब एक काम हमारा और सुनिएगा, हमारी बातों को समझिएगा, समझने का प्रयास करिएगा आप थोड़ा सा। जैसे मैंने कह दिया कि आपने एक दिन में कितनी रोटी खाया, आपने एक दिन में आपने रोटी खाया दो, छोड़ो अच्छा इसको, इसको छोड़ो। जैसे कि मैंने कह दिया एक ट्रेंड वाला, मतलब एक बहुत अच्छा वर्कर है जो कि काफ़ी सालों से, दो तीन साल से किसी एक कंपनी में कार्य कर रहा है, और आप नए वर्कर हो, आप भी जाओ उसी कंपनी में कार्य करने के लिए, आपको पैसे क्यों कम देते हैं? इसका कारण महज एक ही होता है, क्योंकि उनको एक तरह से योग्य चाहिए, योग्यता चाहिए। तो जिसकी योग्यता ज़्यादा रहेगी उसे ज़्यादा पैसे मिलेंगे। अब इसको भी अगर समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं दूसरा लूँ। चलो इसको पहले कंप्लीट करता हूँ। यानी कि आपने देखा जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा थी उसे पैसे ज़्यादा मिले, जाहिर सी बात है। अब जिसकी एफिशिएंसी जितनी ज़्यादा होगी, अब वो अगर वो ज़्यादा समय तक कार्य करेगा तो जानते होंगे बहुत सारे डिपार्टमेंट में, जैसे बैंक के बारे में थोड़ा सा मुझे पता है क्योंकि भाई साहब मतलब थोड़ा सा पता है, नॉलेज है कि अगर वो थोड़ा सा ज़्यादा, जैसे कि मुझे थोड़ी सी जानकारी है बीयू वाले में भी, तो उसमें मैं पूछा करता हूँ, लोग हैं कुछ सहपाठी, कुछ मित्र, कुछ भाई, कुछ रिलेशन के ऐसे लोग हैं, तो उनसे मैं जब पूछता हूँ तो लोग बताते हैं कि मुझे जब एक्स्ट्रा वर्क करना होता है ना तो मैं क्या काम करता हूँ, मतलब सरकार क्या करती है, मुझे एक्स्ट्रा पैसे देती है, और अगर मैं चाहूँ कि मैं एक दिन एक घंटे अपने आठ घंटे में से एक दिन माइनस कर लूँ ना, तो उसके पैसे नहीं कटते, क्योंकि वो तो बधा हुआ है, एक दिन माइनस कर सकते हो। लेकिन जैसे मैंने लिख दिया रिपोर्ट में कि मैंने एक दिन एक्स्ट्रा काम किया है इस हफ्ते, इस महीने, तो उसके पैसे निकल के आ जाते हैं। यानी कि आपकी एफिशिएंसी पैसे है, आप जितना योग्य होंगे उतना पैसे आप कमा सकते हैं। यानी कि किसी कंपनी में अगर आप योग्य भी हैं और समय भी ज़्यादा दे रहे हैं तो आप पैसे बहुत कमाओगे, बहुत ज़्यादा कमाओगे। यानी कि योग्यता गुणे समय equal to total work, total money, इस चीज़ को दिमाग में रख लेना। अब देखना इस क्वेश्चन को जो राम और श्याम वाला था उसको मैं इस तरीके से कैसे निपटाता हूँ, कैसे आपको करना है ये चीज़ ध्यान में रखना। यानी कि अगर आप टाइम बढ़ाओगे किसी काम में, किसी काम को करने में टाइम बढ़ाओगे तो यानी कि टोटल वर्क आपका क्या होगा, बढ़ेगा। अगर आप एफिशिएंसी बढ़ाओगे तो भी टोटल वर्क क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है भाई। <coughs> देखना मेरे भाई, जैसे जो राम था वह किसी काम को दस दिन में कर रहा था, और जो श्याम था ना, जो श्याम था वो पंद्रह दिन में कर रहा था। यह तो डेज है भाई, यह तो डेज है, यह डेज है, मतलब उतने दिन में ये कर रहे हैं। अब इन दोनों का एलसीएम ले लो, सिंपल सा, कोई एक ऐसा नंबर हमें मिल जाए जो दोनों काटे एक ही साथ, तो मुझे पता है कम से कम वाला। अब एलसीएम वाला चैप्टर हमने पढ़ा रखा है, बहुत आसानी से ले सकते हो। दस और पंद्रह का जो एलसीएम आएगा मेरे भाई वो तीस आ जाएगा। जो ये तीस है ना, यही टोटल वर्क है हमारा। क्या है ये? टोटल वर्क है, और ये हमारा टाइम है। ये वाला क्या है मेरा टाइम है, क्योंकि हम राम से दस दिन में काम करा रहे हैं इस तीस वाले काम को, टोटल काम तीस है। राम जो है दस दिन में टोटल काम कर रहा है तीस काम को, और श्याम जो है यही काम जो है पंद्रह दिन में कर रहा है। तो अब आप खुद बताओ मेरे भाई, कौन ज़्यादा योग्य हुआ? भाई एक ही ये काम है, इसको ये दस दिन लगा रहा है और ये पंद्रह दिन लगा रहा है, तो जाहिर सी बात है दस तिया तीस, इसकी जो एफिशिएंसी होगी ज़्यादा होगी, और इसका पंद्रह दूना तीस और इसकी एफिशिएंसी कम होगी। हो गया। अब हम कह दें कि दोनों की एफिशिएंसी मिला दें, फिर बताओ कितने दिन में कार्य होगा कुल काम। तो आप कहोगे कि दोनों की जो टोटल एफिशिएंसी है ना वह सिक्स है, और टोटल वर्क भी हमको पता है, यानी कि टाइम हमको निकालना है। अभी हमने बताया था time is equal to total work upon में कुल एफिशिएंसी, यानी कि टोटल एफिशिएंसी, दोनों की एफिशिएंसी, यानी कि आप यहाँ पे एफिशिएंसी लिखे हुए थे इस प्रकार से। तो बताओ टाइम निकालना है, यानी यानी कि राम और श्याम दोनों मिलकर जब उस कार्य को करेंगे मेरे भाई, तो तीन और प्लस दो, एक मिनट सॉरी, पाँच, पाँच की एफिशिएंसी से करेंगे, हमने मल्टीप्लाई कर दिया था। तीन और प्लस दो यानी कि पाँच की एफिशिएंसी से करेंगे, यानी कि टाइम निकालना है मेरे भाई हमें, तो टोटल वर्क कितना है, तीस है, और उसी टोटल वर्क को जब दोनों साथ मिलकर करते हैं पाँच की एफिशिएंसी से, अलग अलग एफिशिएंसी से कर रहे थे, अब दोनों साथ में अपनी एफिशिएंसी यानी योग्यता दोनों के साथ में इंक्लूड होकर कोई एक पर्सन बन गया, अब वो करेगा तो छः दिन लगाएगा, पाँच चक तीस, बताना। अब इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेंगे आपको, मुझे समझाने में थोड़ा सा समय लगा, मैं मानता हूँ इस चीज़ को, लेकिन अब देखना आप उड़ाओगे ऐसे ही। प्रश्न हम आपके सामने प्रस्तुत करते हैं, लेकिन आप जो है इसको सीखिए। अब नहीं समझ में आया तो फिर से कमेंट करिए, चीज़ों को मैं फिर से बताऊं, ठीक है, कमेंट करिए भाई। चलिएगा इस प्रश्न को आप देखिएगा, अब तो प्रश्न आप सभी को दिख रहा होगा ना, तो इस प्रश्न को देखिएगा। इसके बाद हम लोग करीब दस पंद्रह प्रश्न करेंगे, आप बस देखते चलिए। ए तथा बी किसी कार्य को क्रमशः तीस तथा बीस दिन में कर सकता है, तो दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में करेंगे? यानी एक बंदा है ए, और एक बंदा है बी। अगर ए जो है किसी एक कार्य को पंद्रह दिन में करता है, सॉरी तीस दिन में करता है, और बी सेम वर्क को बीस दिन में करता है, अभी आ जाएगा धीरे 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 ना चीज़ें अपने आप आ जाएंगी, रन में आ जाएंगी, आप खुद देखना एकदम स्पीड में करने लग जाओगे। ए किसी कार्य को तीस दिन में करता है और बी किसी कार्य को बीस दिन में करता है। तीस और बीस दिन में करते हैं, यानी कि यह उनका समय हो गया। कौन सा काम है यह हमको कैसे पता चले किस काम को यह तीस और बीस दिन में करते हैं, तो हमने बताया था जो टोटल वर्क है ना वह निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे। तो ऐसा एक एलसीएम आना चाहिए, छोटा सा छोटा ऐसा वैल्यू जो तीस भी उसे काटे और बीस भी काटे, बड़ी सी बड़ी वैल्यू नहीं लेने की जरूरत है हमें। अगर नहीं ले पा रहे हैं तो उस तीस को आप इस प्रकार से लिखेंगे, बीस को इस प्रकार से लिखेंगे। सिंपल वे है क्योंकि क्वेश्चन आसान है तो गलत नहीं होने चाहिए। दो से काटेंगे तो पंद्रह आएगा, दो से दस आएगा, फिर दो से काटेंगे तो पाँच आएगा और यहाँ पे पंद्रह आएगा, फिर पाँच से काटेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, तीन से कैंसिल करेंगे तो वन आ गया, यानी कि पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह दूना तीस दूनी साठ, यानी कि जो टोटल वर्क है ना वह साठ आया। जो टोटल वर्क है ना वो कितना आया, साठ आया मेरे भाई। टोटल वर्क जो है ना वो कितना आ गया, साठ आ गया। जो टोटल वर्क है ना वो कितना आ गया, सिक्सटी आ गया मेरे भाई। तो अब आप देख रहे हो कि यहाँ पर जो आता था इनकी योग्यता आता था, एफिशिएंसी आती थी, यानी कि जब हम इसी जो ए कर रहा था अगर उसकी एफिशिएंसी निकालनी हो हमें तो उसके टोटल समय से कितने दिन में वो कार्य कर रहा है उसका, उससे जो है डिवाइड करेंगे टोटल वर्क को, यानी कि तीस बट, साठ बटे तीस करेंगे तो आ जाएगा तीस दूनी साठ, यानी कि जो ए की एफिशिएंसी है वह दो है, कितना है, दो है। और जो बी की एफिशिएंसी है, जाहिर सी बात अगर बी कम समय ले रहा है इस कार्य को करने में ए की अपेक्षा, तो जाहिर सी बात है बी की एफिशिएंसी ज़्यादा होगा। तो बीस तिया साठ यानी कि तीन निकल के आ गया। अगर आपको ऐसा क्वेश्चन भी पूछ ले, ऐसे ही देकर ए किसी कार्य को तीस दिन में करता है, बी किसी कार्य को बीस दिन में करता है, सेम वर्क है दोनों के, और तीस और बीस दिन लगता है, जो कम समय में करेगा वही ज़्यादा योग्य होगा। तो अब टोटल दोनों का योग्य, दोनों की योग्यता अगर मिला दें, क्योंकि बोला है दोनों एक साथ करें तो कितना समय लगेगा, तो दो प्लस तीन पाँच, टोटल एफिशिएंसी पाँच आ गया। और टोटल वर्क हमने बताया था, फिर से मैं एक बार और फार्मूले को लिख रहा हूँ, लेकिन अब आगे से फार्मूला नहीं लिखूंगा क्योंकि आपको इस वर्क को, फार्मूले वाले वर्क को थोड़ा सा स्किप करना है एग्जाम में। टोटल वर्क अपान में एफिशिएंसी दोनों का, यानी कि टोटल वर्क कितना है, सिक्सटी है, दोनों की एफिशिएंसी फाइव है, तो बारह पचे साठ, यानी कि ट्वेल्व डेज वो लगाने वाले हैं दोनों मिलकर। तो चीज़ों को समझिए, फिर से मैं अगला प्रश्न लेता हूँ, चीज़ों को समझिए, फिर मैं अगला प्रश्न लेता हूँ।
ठीक है, अब देखिएगा मेरे भाई, अब इस बार हम ए तथा बी तथा सी तीनों को ले लेते हैं। देखना थोड़ा सा मैं यहाँ पे चेंज करूँगा, बस वही सारे क्वेश्चन रहेंगे, लेकिन मैं थोड़ा सा चेंज करूँगा। ए बी तथा इस बार सी आ जाता है, तीन लोग आ जाते हैं। किसी कार्य को क्रमशः तीस, किसी कार्य को क्रमशः बारह, पंद्रह, बीस दिन में करते हैं। किसी कार्य को क्रमशः बारह, बारह, पंद्रह तथा बीस दिन में करते हैं। मेरे भाई शेयर कर देना, जिससे कि और भी मेरे भाई आ जाएं, कम से कम यहाँ पे जुड़ जाएं और चीज़ों को देखने लग जाएं, क्योंकि समय बहुत कम है, सबके पास कम है। तो चीज़ों को ज़रूर से ज़रूर आप शेयर करिए, कम से कम दूसरे का हेल्प करिए, है ना। इतना तो कर सकते हैं मेरे भाई, सबके लिए ये सारी क्लासेस होती हैं, तो सब लोग देखें, अच्छी बात है। तो अब इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। अब तीन लोग आ गए, और जब तीन लोग आ गए तो कैसे हम लोग करेंगे देखते हैं। ए जो है किसी कार्य को कितने दिन में करता है, अब हम फार्मूले को नहीं लिखेंगे। कितने दिन में करता है, बारह दिन में करता है। ए किसी कार्य को बारह दिन में करता है, ए किसी कार्य को बारह दिन में करता है, और बी उसी कार्य को पंद्रह दिन में करता है, और सी उसी कार्य को बीस दिन में करता है। यानी कि तीनों ने अलग-अलग समय से काम को कंप्लीट कर रहे हैं, तीनों अलग-अलग समय से काम को कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है इन तीनों का एलसीएम ही क्या होगा हमारा, वह काम होगा, वह टोटल वर्क होगा। तो आपको पता है ये तीनों किसको काटेंगे, तीनों के एलसीएम से कटेगा जो नंबर वही होगा, है ना, वही तो एक हमारा टोटल वर्क होगा, यानी कि साठ होगा एक ऐसा नंबर। आप खुद कर सकते हो, एलसीएम इसका आसानी से निकाल सकते हैं आप। बारह पंद्रह, बारह पंद्रह ट्वेंटी निकालिए इसका, दो छक्का बारह। वैसे एलसीएम निकालने का हमने बहुत ही अच्छा फंडा बता रखा है, इस प्रकार से आपको नहीं निकालने हैं, मैंने जो बताया उसको आप फॉलो करेंगे। पंद्रह और यहाँ पे टेन, फिर यहाँ से मैंने फिर दो से कैंसिल आउट किया, दो तीन छः पंद्रह, यहाँ पे पाँच आ गया। फिर हमने पाँच से कट आउट किया तो पंद्रह पंद्रह, पाँच एक पाँच, तीन आ गया। इस बार तीन से करेंगे तो वन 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 हमें मिल जाने वाला, यानी कि तीन पचे पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, दूना साठ, मेरे भाई साठ आ गया। यानी कि यही हमारा टोटल वर्क है। क्या है टोटल वर्क है, या टोटल टाइम है, या टोटल टाइम है, और यह एफिशिएंसी निकल के आएगी यहाँ पर। कब आएगी, जब इस टाइम को इसमें डिवाइड करेंगे, यानी कि साठ यानी total work divide by time करेंगे तो ए का बारह पचे साठ, ए की एफिशिएंसी पाँच आ गया, पंद्रह चौका साठ, इसकी एफिशिएंसी फोर आ गई, बीस तिया साठ यानी कि इसकी एफिशिएंसी तीन आ गया। अब टोटल तीनों का एफिशिएंसी कितना हुआ, क्योंकि तीनों अगर साथ करेंगे तो तीनों की अलग-अलग जो एफिशिएंसी होगी ऐड हो जाएगा, तो साथ मिलके तभी तो किया जाना हुआ, क्योंकि जो हाथी एक है वह बहुत बड़े लट्ठ लट्ठे को उठा सकती है, है ना, उसके पीठ पे लट्ठे जितना भी उसकी एफिशिएंसी के अनुसार लाद दो उठा लेगी, लेकिन उसके ऊपर लादने के लिए कई बार कई लोगों द्वारा ला ला के रखा गया होगा। तो सेम उसी प्रकार से इस तीनों लट्ठों को मिलाकर कितना लट्ठा बना, पाँच चार नौ नौ यानी कि चार तीन सात तीन दस दो बारह लट्ठा बना। यह बारह लट्ठा जो है मेरे भाई एफिशिएंसी है तीनों का मिला के, यानी कि टोटल वर्क हमारे पास कितने हैं अपान टोटल एफिशिएंसी, यानी कि कुल एफिशिएंसी कह सकते हो आप, या फिर एफिशिएंसी ये आ जाएगा टोटल उन लोग का कार्य, टोटल समय, यानी कि साठ बटे के बारह कर देंगे मेरे भाई तो बारह पच्चीस साठ, यानी कि वो तीनों मिलकर इस साठ काम को पाँच दिन में कंप्लीट कर देंगे। चार तीन सात, चार तीन सात दो नौ एक दस दोबारा, ठीक है। तो यह काम बताओ, यह हुआ कि नहीं न्यूमेरिकल आप लोग से, यह समझ में आ गया न्यूमेरिकल आप सभी को? अच्छी बात है, नहीं समझ में आया है तो आपके सामने है, एक बार समझने का प्रयास करिए उस चीज़ को। <coughs> देखिए <coughs> थोड़ी सी सेहत वीक है फिलहाल, बताइएगा आप लोग, बस इसको लिख लिखते रहिए, नोट डाउन करते रहेंगे आप सभी ना मेरे भाई। देखिएगा ये थोड़ा सा हट के है लिख से सवाल, लेकिन बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। और मैं आपको बता दूं, अभी आपके सामने वो क्वेश्चन मैं रखूंगा जो यूपी टेट में आया था पिछले बार वाले में, सेम यहाँ से क्वेश्चन आया था और उसमें स्किप करने वाला था, तो अभी मैं उसके भी चार पांच प्रश्न करवा दूंगा, इसी समय कराऊंगा, देखते रहना। देखिए इस प्रश्न को पढ़िएगा, एक किसी काम को दो घंटे में पूरा कर सकता है, लिखते चलिएगा। अच्छा पहले पढ़ लीजिए, ए किसी काम को दो घंटे में पूरा कर सकता है और बी इसी काम को तीन घंटे, तीन, बी उसी काम के तीन गुने काम को आठ घंटे में कर सकता है। यानी कि जब बी जो है तीन गुने काम को आठ घंटे में पूरा कर सकता है, तो यानी कि बताओ पहले, अगर टी जो है मेरे भाई, मतलब बी जो है ना, वह एक काम को, एक काम को करने में, एक काम को करने में मेरे भाई कितना समय लेगा यह पहले पता चल जाए। यानी कि तीन गुना काम करो करने में, तीन गुना, तीन गुना काम को करने में, काम को करने में आठ घंटे का समय लेता है। तो बताओ एक गुना काम, यानी एक गुना निकलेगा तभी तो, क्योंकि सारे तो एक गुना कर रहे हैं, इसको भी एक गुना करवाना है हमको। मतलब कि अगर तीन दिन का काम है ऐसे समझ लो, मतलब एक, एक का मतलब ए और सी जो है ना वो एक दिन का काम कर रहे हैं, जो इकट्ठे तीन दिन का कर दे रहा है ससुराई, तो हमको तीन दिन वाला जो ये काम कर रहा है उसको एक दिन में कन्वर्ट करना है। तो यानी कि तीन गुना कार्य कर रहा है ना, तीन गुना एफिशिएंट है। यानी ए और सी जो है ना वह जो तीन दिन में करेंगे ना, वो मतलब तीन दिन में करेंगे ना, वह एक ही दिन में कर दे रहा है, ऐसे समझ लो। यानी कि ज़्यादा एफिशिएंसी वाला हुआ, यानी कि बहुत कम, बहुत कम से सम, कम से कम समय में काम कर, काम को कर पा रहा है टोटल वर्क को। तो जाहिर सी बात है इसका जो तीन गुना वर्क है ना, तीन दिन का जो काम है इस तरह समझिए, उसको एक दिन में कन्वर्ट करते हैं। यानी एक गुना काम वो कितने दिन में करेगा, आठ बटे तीन दिन में करेगा, आठ बटे तीन दिन में करने वाला है मेरे भाई। यानी कि जाहिर सी बात है बी के लिए जो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ए किसी काम को दो घंटे में कर सकता है तो बी उसी काम को आठ बटे तीन घंटे में कर सकता है। भाई घंटा डे जो वहाँ पे है ना, घंटा कर लेना, क्योंकि समय घंटा भी है और समय डेज भी है, तो यहाँ पे घंटे की बात हुआ है। ए किसी काम को दो घंटे में पूरा कर सकता है, बी इसी काम को तीन गुना बोला है ना, तो अब तो हमने तीन गुने वाला को सॉर्ट आउट कर लिया, यानी कि बी उसी काम को आठ बटे तीन घंटे में कर सकता है, और जो सी है ना मेरे भाई वो आठ घंटे में पूरा कर सकता है। तो अब बताओ तीनों मिलकर उस काम को कितने समय में करेंगे। अब देखना, इसको आप साइड में लिख लेना, अभी मैं लिखूंगा। <coughs> देखिएगा, ए किसी काम को दो घंटे में कर सकता है, ए किसी काम को दो घंटे में टू आवर में कर सकता है। बी सेम वर्क को आठ बटे तीन, आठ बटे तीन कहाँ से आया, अभी हमने बताया था, आठ बटे तीन घंटे में कर सकता है। और सी जो है सेम वर्क को मेरे भाई आठ घंटे में कर सकता है। यानी कि जो ए है, बी है, सी है, ये तीनों का समय हमें को पता चल गया। तो जाहिर सी बात है टोटल वर्क यानी कि टोटल काम, किस काम को ये लोग कर रहे हैं, तो इनकी एल सी एम बता दीजिए। यानी कि आठ, आठ अट्ठे चौंसठ और दो, इस प्रकार से नहीं लेना। अब इस तीन को थोड़ा सा भूलना है हमें, देखना जैसे आप एलसीएम जब लेते हो दो बटे एक, आठ बटे तीन, आठ बटे एक, इस प्रकार से लेते हो ना। लेकिन मेरे भाई ये तो हमारा, आप इस प्रकार से एलसीएम ले नहीं लेना है मुझे, मुझे यह लेना है कि हमें पता है अगर टोटल वर्क यह है हमारा, तो जाहिर सी बात है टोटल वर्क में अगर समय का डिवाइड करेंगे ना तो ये तीन ऊपर जाएगा और आठ नीचे रह जाएगा। तो सेम एक बटे दो ऐसे करके लेना पड़ेगा। आप, अब आपको स्टार्टिंग में याद करो कैसे समझाया था, तो ऐसे लेने हैं। तब आपको सिंपल सा मैं बता देता हूँ कि हमको सिर्फ ऊपर वाले का एलसीएम लेना है, समझ में आ रहा है। अगर ऊपर वाले का एलसीएम लेते हैं आठ दो आठ का, तो आठ आएगा, आएगा ना आठ भाई, आठ ही हमारा क्या हो जाएगा, एलसीएम होगा। इन तीनों का टोटल वर्क होगा। टोटल वर्क को ए जो है यानी आठ काम को दो घंटे में कर रहा है, और उसी आठ काम को बी जो है आठ बटे तीन घंटे में कर पा रहा है, और सी आठ घंटे में कर रहा है पूरा का पूरा। यानी कि जाहिर सी बात अगर हमको ए की एफिशिएंसी निकालनी हुई तो दो चौका आठ, इसकी एफिशिएंसी निकालनी हुई बी की तो आठ बटे के आठ बटे तीन करोगे, यानी तीन ऊपर जाएगा और आठ आठ से कट जाएगा, यानी तीन आ जाएगा इसकी एफिशिएंसी। इसका आठ बटे आठ मतलब एक एफिशिएंसी। अब जब तीनों सात कर रहे हैं तो तीनों की एफिशिएंसी यानी योग्यता जुड़ जाएगा, तो चार तीन सात एक आठ, आठ एफिशिएंसी टोटल आ गया। और यहाँ पर पूछा गया कितना समय लगेगा अगर तीनों साथ में करेंगे, तो टोटल कार्य आठ है और टोटल एफिशिएंसी भी आठ है, तो आठ बटे आठ यानी कि अगर तीनों साथ में करते हैं तो इस काम को एक घंटे में निपटा देंगे। ठीक है, चीज़ें समझ में आया? ऐसे ही सेम न्यूमेरिकल अभी हम फिर लेने वाले हैं आपके सामने भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। देखिए हम थोड़ा सा इसमें चेंजेस करेंगे, ये क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो इसमें इरेज नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा चेंजेस करेंगे। ए किसी काम को करने में बीस दिन लेता है। ए जो है किसी काम को करने में कितना दिन लेता है? बीस दिन लेता है, बीस डे यानी कि ट्वेंटी डेज लेता है, में कंप्लीट कर देता है। और बी जो है पाँच दिन ही लेता है, बी पाँच दिन लेता है। और सी को कार्य करने में उतना ही समय लगता है जितना ए और बी साथ करते हैं। मुझे थोड़ा सा इरेज करना पड़ेगा इसको, पूरे न्यूमेरिकल को। देखिएगा चीज़ों को आप थोड़ा उधर समझते रहिए, हम क्वेश्चन लिख देते हैं यहाँ पर, फिर सॉल्व करते हैं। ए किसी काम को बीस दिन में कंप्लीट करता है और बी, बी जो है पाँच दिन लेता है, फाइव डेज लेता है, फाइव डे लेता है यानी कि पाँच दिन लेता है। और जो मेरा भाई सी है ना, और यदि सी, यदि सी को कार्य करने में, कार्य करने में उतना ही समय लगता है, उतना ही समय लगता है, उतना ही समय लगता है जितना ए और बी को साथ मिलकर करने में लगता है, जितना ए और बी, ए और बी को साथ मिलकर, मिलकर करने में लगता है, करने में लगता है। तो बताइए अगर तीनों साथ मिलके करें तो कार्य को कितने समय में कंप्लीट करेंगे? तो तीनों साथ मिलकर, साथ मिलकर उस कार्य को करने में कितना समय व्यतीत करेंगे, कितना समय लगाएंगे? सवाल भरपूर दिख रहा होगा आप सभी को। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ किसी बच्चों को दिक्कत तो नहीं हो रही है, क्योंकि भाई कमेंट थोड़े से पढ़े नहीं जाते हैं आप सभी के, क्योंकि स्क्रीन अभी इतना ज़्यादा लाइट नहीं है कि अपडेट नहीं है भाई कि मैं आपके कमेंट भी साथ में पढ़ पाऊँ, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आप सभी से। बस एक आशा है कि आप सभी निराश तो नहीं करेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे, अपने भाई की बात तो मानेंगे ही मानेंगे। खैर कोई बात नहीं, अगर देखते हैं लाभ होता है, सिलेक्शन भी होते हैं आप सभी के। मेरे भाई कहीं से पेड लेने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही मैथ समाप्त होगा, अगर जो बच्चे ये भी चाहते हैं कि मैं UPTET का EVS और ज्योग्राफी सुपर टेट वाला मतलब EVS भी आएगा और प्लस साथ में आपके हिंदी भी, तो तीन सब्जेक्ट हमने पहले से भरपूर कंप्लीट करके रखे हैं, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, या फिर इसके डिस्क्रिप्शन में भी हमने लगा रखा है। CDP अभी मैं बहुत ही जल्द शुरू करूँगा, जैसे आप थोड़ी सी संख्या इसमें बढ़ा लेते तो मेरे लिए थोड़ी सी काम आसान हो जाता। खैर कोई नहीं, हर हर महादेव साथ में हैं। जब भी मेहनत साकार हुआ तो चीज़ें सही हो जाएंगी। चलिए जब तक झेलना है झेला जाएगा। एक किसी काम को 20 दिन में, और देखिएगा एक किसी काम को कितने दिन में करता है, 20 दिन में, सॉरी 20 दिन में करता है। और जो बी है मेरा भाई ना, वह किसी काम को कितने दिन में करता है, 5 दिन लगाता है। लेकिन यहाँ पे अब थोड़ा सा मामला अलग है। बोला जा रहा है कि जो सी है ना, वो उतने दिन में काम को कंप्लीट करता है जितने दिन में ये दोनों मिलके करते हैं। यानी कि इन दोनों का पहले साथ में निकाल लीजिए कितना आ रहा है, तो 20 और 5 का एलसीएम लीजिए, कितना आ जाएगा, 20 ही आएगा। यानी कि 20 से एक बार में गया और 5 चौके 20 चार बार में गया। यानी कि अगर यह दोनों मिलकर टोटल वर्क करें, यानी कि दो इतने एफिशिएंसीज करेंगे, 4 और एक 5 एफिशिएंसीज करेंगे, टोटल वर्क कितना है, 20 है। तो 20 बटे के अगर आप 5 करते हैं तो 5 चौके 20, यानी कि अगर ये दोनों मिलकर किसी काम को करते हैं ना, 20 वाले काम को, इस काम को करते हैं ना, तो 4 दिन में निपटा देंगे। तो वही बोल रहा है यह कि जो सी है ना, ए और बी द्वारा मिलकर किए गए कार्य के बराबर काम कर रहा है। यानी कि सी जो है ना, किसी काम को 4 दिन में निपटा रहा है, तो 4 दिन में निपटा रहा है तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी। अब 4 दिन में निपटा रहा है, कहाँ से आया पता चला ना, आप सेकंडों में निकालोगे मेरे भाई, बस ट्रेंड थोड़े से हो जाओ। देखो 4 दिन में आ गया, ये दोनों मिलके कार्य करेंगे जितना, उतने ही कार्य उतने ही दिन में ये अकेले करेगा। यानी कि 4 से अगर 5 में 20 में भाग लगाएंगे टोटल वर्क में तो कितना आ जाएगा, 5, इसकी एफिशिएंसी 5 आ गया। बस अब तीनों मिलकर कितने दिन में कार्य को करेंगे, तो 5 4 9 1 10, 10 एफिशिएंसी से टोटल वर्क कितना है, 20, 20 बटे 10 यानी कि 10 दूना 20। अगर तीनों मिलकर किसी का इसी कार्य को करते हैं सेम वर्क को, तो 2 दिन लगाएंगे मेरे भाई। अब बताना चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो अभी हम लगाएंगे 4-5 न्यूमेरिकल लगाएंगे अभी, आप सभी साथ रहना, ठीक है ना। <coughs> चले आगे चले, आप इसको लिखिए, थोड़ा सा मैं अलग से क्वेश्चन छापता हूँ, तो समझिए पहले अपने से खुद से समझिए चीज़ों को, आसान होगा, आसान होगा जब आप समझ लोगे चीज़ों को, समझिए।
मेरे भाई इसका लैंग्वेज पढ़ना और थोड़ा सा ध्यान लगा के पढ़ना, चीज़ें बहुत अच्छे समझ में आनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन बेहतरीन है अपने आप में। कहा जा रहा है ए तथा बी किसी कार्य को क्रमशः दस तथा बारह दिन में पूरा करते हैं। दोनों उस काम को एक साथ शुरू करते हैं तथा तीन दिन बाद ए काम को छोड़कर चला जाता है। तो काम कितने दिन में पूरा होगा, यानी after three days left the work, then calculate in how many days work will be completed. तो देखते हैं मेरे भाई ए और बी हैं, किसी कार्य को कितने दिन में कैसे कैसे क्या करते हैं हम लोग देखते हैं। एक ए है बंदा, एक है बी बंदा। ए जो है किसी कार्य को दस दिन में निपटा देता है और जो बी है ना मेरे भाई यह बारह दिन में निपटा देता है, ठीक है ना। ए किसी काम को दस दिन में निपटा देता है और बी किसी कार्य को बारह दिन में निपटाता है मेरे भाई। तो टोटल जो कार्य होगा इन दोनों का एलसीएम होगा, यानी कि दस और बारह का एलसीएम कितना होगा मेरे भाई, तो बारह कम से कम छोटे से छोटे वह वैल्यू हमको लेना है यहाँ पे जो दोनों काट सकें। तो बारह पच्चीस साठ अगर हम लेते हैं तो दस छक्का साठ और बारह पच्चीस साठ, यानी कि यह तो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, यानी कि बारह के बारह बारह चौबीस बारह तीन छत्तीस, यानी कि दस दस दूनी बीस दस तीन ऐसा कुछ लो, तो बारह के बारह चौबीस बारह तीन छत्तीस बारह चौक अड़तालीस साठ ही होगा मेरे भाई। अब साठ ही लोगे, साठ हो गया इसका एलसीएम, यानी टोटल वर्क आ गया, टोटल वर्क साठ आ गया। डेज यानी टाइम जो लग रहा है मेरे भाई, इतना टाइम लग रहा है एक एक को, तो एक एक का एफिशिएंसी यानी एक की एफिशिएंसी दस छक्का साठ छः है, बारह पच्चीस साठ इसकी एफिशिएंसी पाँच हो गई। अब कार्यक्रम आगे बढ़ाते हैं थोड़ा सा, दोनों उस काम को एक साथ शुरू करते हैं, ठीक है, यहाँ तक तो कहानी पल्ले पड़ रही है। तथा तीन दिन बाद, तीन दिन बाद जैसे ही बोला मेरे भाई, तीन दिन बाद छोड़ कौन रहा है, ए छोड़ रहा है काम को ना, तीन दिन तो दोनों साथ में किए काम को, यानी तीन दिन तक कितने एफिशिएंसी से साथ में काम किया, टोटल काम हमारे पास साठ है और टोटल एफिशिएंसी छः पाँच ग्यारह है मेरे भाई। अगर मैं कह दूँ छः पाँच ग्यारह है ना, देखो बारह पच्चीस साठ, ठीक है ना, दस छक्का साठ, ठीक है ना, कहीं दिक्कत नहीं ना है। तो बताओ अगर दोनों मतलब कि अगर साथ में कार्य स्टार्ट करते हैं और तीन दिन तक काम साथ में करते हैं, हमने आपको एक चीज़ बताया था कि टोटल एफिशिएंसी में अगर मेरे भाई हम टाइम का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें टोटल वर्क मिलता है, ये तुमने बताया था आपको। तो टोटल एफिशिएंसी हमारे पास इतना है और टोटल टाइम तीन दिन है, यानी कि अगर ग्यारह के एफिशिएंसी से कोई भी बंदा तीन दिन तक कार्य करेगा तो कितना कार्य होगा, ग्यारह गुणे तीन, यानी कि तीन एफिशिएंसी, तीन नहीं ग्यारह एफिशिएंसी और तीन दिन तक करेगा, तो टोटल वर्क कितना, मतलब कुल काम कितना कर ले जाएगा, तैंतीस काम। इसी प्रकार से यही है ए और बी तीन दिन तक अगर सात काम करते हैं ग्यारह की एफिशिएंसी से, ग्यारह या तैंतीस, तैंतीस काम वो कर लेगा। टोटल काम हमारे पास साठ है, तो साठ में से तैंतीस कार्य हो चुके हैं, तो कार्य कितना बचा, दस में से तीन गया सात, यहाँ बचा पाँच, पाँच में से तीन गया दो, सत्ताईस काम बचे। इस सत्ताईस काम को मेरे भाई कौन करेगा अकेले अब, क्योंकि ए तो जा चुका है छोड़कर, तो जाहिर सी बात है रास्ते में बचा क्या, बी अकेला, ए तो निपट लिया भैया अपना। तो बताओ सत्ताईस काम बचे हैं, अब करना है केवल बी को, किस एफिशिएंसी से करेगा, पाँच की एफिशिएंसी से करेगा। कितने दिन लग जाएंगे केवल सत्ताईस कार्य करने में? भाई जो एक्स्ट्रा जो तीन दिन लगा है वो तो लगा ही है तीन दिन दोनों को साथ में, लेकिन अब तो ए जा चुका है ना, तो बच्चा बी, बी पाँच की एफिशिएंसी से करेगा। अब ए वाली एफिशिएंसी तो हटाओ ना, क्योंकि अब बचा बी, तो बी की एफिशिएंसी से ही कार्य होगा हमारा, और कार्य बचा है सत्ताईस। काटिए इसको, पाँच चौके बीस, पाँच पचे पच्चीस, पाँच सही दो बटे सात दिन लगेंगे, डेज हो लगेगा मेरे भाई। पाँच सही दो बटे सात दिन उधर लगा और तीन दिन इधर लगा। तो अगर पूछता टोटल काम कितने समय में कंप्लीट हुआ, तो आप बताते इतना, पाँच तीन आठ, आठ सही दो बटे सात आ जाता। लेकिन मेरे भाई यह पूछा क्या है कि कितने दिन तक तो काम कितने, अच्छा पूरा काम पूछा है तो आठ सही दो बटे सात ही हो जाएगा आपका पूरा काम होगा। कितने समय में काम पूरा होगा, तो आठ सही दो बटे सात दिन में कार्य जो है पूरा होगा। ठीक है, चीज़ें समझ में आ रही हैं आप सभी को? बताओ चीज़ें समझ में आ रही हैं भाई, कहीं गलती नहीं हुआ है? एक मिनट मैं देख लेता हूँ। दस और बारह दिन ठीक है, तीन दिन बाद छोड़ के चले जाते हैं, कहीं गलत तो नहीं हुआ मेरे भाई। दस तथा बारह दिन में जाते हैं, दोनों काम को साथ में शुरू करते हैं, तो तीन दिन बाद <coughs> तीन दिन बाद एक काम को छोड़ जाला जाता है, दो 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 काम, दस छक्का साठ, बारह पच्चीस साठ, ठीक है। तो अरे यार छः पाँच ग्यारह, ठीक है, ग्यारह और टोटल काम है साठ, तो तीन दिन तक सात में हुआ, ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस माइनस हुआ तो सत्ताईस बचा, सत्ताईस पाँच के एफिशिएंसी से होगा, क्योंकि ए तो जा चुका है, तो पाँच चौके बीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, दो सात, ठीक है, और पाँच तीन आठ, ये भी ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं बच्चों, सही है। चलो हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। आप थोड़ा सा इस क्वेश्चन को फरमाइए और अगले क्वेश्चन को हम छापते हैं बोर्ड पे। छाप लिए बच्चों, तो चलिए हम इसे इरेज करते हैं। अब आपके सामने एक अलग सा क्वेश्चन दिख रहा होगा, सामने लिखा हुआ।
अब सिंपल सा सिर्फ हमें डाटा चेंज किया है, मैं इस वजह से दो किसी भी एक टॉपिक पर दो कम से कम क्वेश्चन ले रहा हूँ, क्योंकि जिससे एक समझा सकूँ, एक अपने यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सको। साथ में साथ में मेरे ए तथा बी किसी काम को दस तथा पंद्रह दिन में करते हैं, यानी कि जो ए है ना मेरे भाई, जो ए है ना वह दस दिन में करता है किसी काम को, और जो बी है ना मेरे भाई वह पंद्रह दिन में निपटा रहा है। तो टोटल वर्क कितना हुआ, टोटल जो काम है वो कितना निकल के आ गया, इन दोनों का एलसीएम पंद्रह और दस यानी कि पाँच दूना दस, दस तिहाई तीस आएगा, दस तिहाई तीस यानी कि तीन की एफिशिएंसी, पंद्रह दूना तीस यानी कि दो की एफिशिएंसी, तो यानी कि योग्य ज़्यादा ए हुआ। अब बोल क्या रहा है, दोनों उस काम को एक साथ शुरू करते हैं तथा दो दिन बाद ए काम को छोड़ जाता, छोड़कर चला जाता है, यानी कि टोटल जो एफिशिएंसी है वो पाँच है। इस पाँच की एफिशिएंसी से दो दिन तक तो दोनों साथ में करते हैं ना मेरे भाई, दो दिन तक तो दोनों साथ में कार्य करेंगे ना, इसके बाद जो चला जाता है ए छोड़कर चला जाता है, यानी कि पाँच टोटल काम इस समय मेरे पास कितने हैं, तीस काम करवाने हैं इन दोनों से, यानी कि पाँच की एफिशिएंसी से दो दिन तक दोनों ने मिलकर तो काम किया, तो पाँच दूना दस काम दोनों ने निपटा दिया। बचा कितना काम, तीस माइनस दस कर लेंगे, बीस काम बचा है। इस बीस काम को कौन निपटाएगा अकेले मेरे भाई, ए तो चला गया है, अब बी निपटाएगा इस काम को, तो बी की एफिशिएंसी कितनी है, दो, तो दो की एफिशिएंसी से बीस काम को करने में कितना समय लगेगा, तो कहोगे बीस बटे के दो यानी कि दस दिन और लगेगा। दस दिन में बी अकेले बचे हुए बीस काम को निपटाएगा दो की एफिशिएंसी से। पहले काम हुए थे दो दिन, अब अगला बी अकेले जो काम किया है दस दिन किया है नेक्स्ट, तो दो प्लस दस यानी कि आ जाएगा बारह दिन में टोटल काम समाप्त हुआ है। चलिएगा चलिएगा चीज़ों को समझिएगा थोड़ा सा, फिर अगला थोड़ा सा टाइप हम चेंज करेंगे इसमें। क्वेश्चन के लैंग्वेज को आप समझिएगा, कह क्या रहा है अब, चीज़ें जो आपको पहले मिलना चाहिए वो लास्ट में दिया हुआ है, घबराना नहीं है। यदि ए तथा बी क्रमशः एक काम को दस तथा दस दिन तथा पंद्रह दिन में पूरा करता है, यह लाइन पहले लिखा रहना चाहिए था, तब आप थोड़े सहज हो जाते करने में, लेकिन अब यही लाइन जो है बाद में लिखा है तो इससे असहज नहीं होना है हमें, हमें चीज़ों को पहले पढ़ना है, हमें एक एक नंबर से फाइट करना है मेरे भाई। अगर आपको यही क्वेश्चन सुपर टेट में अगर आ जाए ना, तो आप किस नज़र से देखोगे, अगर आप प्रैक्टिस नहीं किए रहोगे ना, एक बैग अगर ये क्वेश्चन आ जाएगा मेरे भाई सुपर टेट में, यूपी टेट में निश्चित है यहाँ से एक प्रश्न मिलने वाले हैं। देखिए आप यूपी टेट को आधार बना के सुपर टेट पे टारगेट किए हुए हैं सीधे। अगर आप केवल और केवल यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं तो समझ लेना मेरे भाई, जाहिर सी बात है आप यूपी टेट का देने के बाद तुरंत सुपर टेट में कूदेंगे। तो आप यहाँ से ना बहुत ही लो लेवल से ऊपर तक आप जा रहे हो। अगर केवल आज वाली वीडियो और कल वाली वीडियो आप देखते हैं तो समझ लीजिए time and work के हम आठ लेक्चर लेकर आएंगे, या फिर मैक्सिमम लेंगे तो आठ या फिर छः सात तो लेंगे, सात तो लेंगे ही लेक्चर। सातों लेक्चर में से अगर स्टार्टिंग की तीन लेक्चर आप देखते हैं तो आप यूपी टेट के क्वेश्चन को नहीं छोड़ के आएंगे, लेकिन सारे लेक्चर देख जाते हैं तो सुपर टेट के भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ेंगे। यहाँ तक कि खैर अदर भी जो एग्जाम होते हैं इधर उधर का उसको भी आप करोगे, निपटाओगे। तो इस प्रश्न में क्या कह रहा है, अब इस बार क्या किया है, उल्टा थोड़ा सा हमारे ऊपर थोप दिया है ये चीज़ हमें। यह बोल रहा है इस बार कि पहले क्या होता था, ए छोड़कर चला जाता था और हमको टोटल वर्क, टोटल समय निकालना होता था। इस बार पहले ही वह दे दिया है टोटल समय। देखिए क्वेश्चन को, टोटल समय दे दिया है हमको नौ दिन और बोल रहा है ए ने काम को छोड़ दिया। अब यह बताना है ए ने कितने समय में काम को बी के साथ किया, और या फिर यह पूछ लेगा ए ने कितने समय, कितने दिन बाद काम को छोड़ा, यही पूछा है ना। क्वेश्चन को पढ़िएगा एक बार अच्छे से। चलिए हम लोग क्वेश्चन को पढ़ते हुए आगे चलते हैं। पहले हम लोग ऊपर पढ़ेंगे तो कुछ नहीं पता चलेगा, नीचे जैसे आएंगे पता चल जाएगा। ए तथा बी क्रमशः दस तथा पंद्रह दिन में कार्य को करते हैं। ए ने किसी काम को दस दिन में कंप्लीट किया और बी ने सेम वर्क को बीस दिन में कंप्लीट किया, सॉरी पंद्रह दिन में, पंद्रह दिन में कंप्लीट किया। तो दोनों ने मिलकर उस काम को, जो काम है उसको कितने दिन में कंप्लीट किया, वो काम कौन सा है, टोटल वर्क इन दोनों का एलसीएम कितना है भाई, पंद्रह दूना तीस, तीस है। तो दस तिहाई तीस, ए जो है तीस काम को करने में दस दिन लगाता है, है ना। और पंद्रह काम को, मतलब बी जो है पंद्रह काम को करने में कितना दिन लगा, मतलब ए सॉरी बी जो है तीस काम को करने में दो की एफिशिएंसी से पंद्रह पंद्रह दिन लगाता है। ए जो है तीन की एफिशिएंसी से तीस को, तीस काम को करने में दस दिन लगाता है और बी जो है तीस वर्क को यानी तीस काम को करने में दो की एफिशिएंसी से पंद्रह दिन लगाता है। यह बातें कही गई हैं, यही क्वेश्चन में हमने निकाल भी लिया। अब बोला क्या जा रहा है, पहले टोटल एफिशिएंसी बता दीजिए इनका, तीन दो पाँच आएगा। अब बोला क्या जा रहा है मेरे भाई, पहले ए छोड़कर जाता था, यह पता होता था कितने दिन बाद छोड़ के गया, और टोटल वर्क निकालना होता था हमें, कितना कितना टोटल समय निकालना होता था, कितने समय में दोनों मिलके मतलब काम किए हैं। लेकिन इस बार हमको टोटल समय दे रखा है और यह पूछ रहा है कि ए कितने दिन तक काम किया, यानी कितने दिन तक काम किया और छोड़ दिया, यह पूछा जा रहा है। तो आप खुद देखो, ए ने काम को कितने दिन बाद छोड़ा यह तो पता ही नहीं है। तब आपको पता है भाई ए भले छोड़ दिया हो काम को, लेकिन बी जो है ना वो तो अंत तक काम को किया।
ए के साथ भी किया, ए चला गया तब भी काम किया, यानी कि ए द्वारा जो काम किया गया है नौ दिन लगातार किया गया है, यानी कि टोटल काम जब नौ दिन में समाप्त हुआ है तो इसी में से नौ दिन में से नौ दिन को अगर मैं बांटूं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दिन में ऐसे, तो हो सकता है कि तीन दिन साथ में काम किया हो ए और बी, ए और बी दोनों साथ में काम किया हो, लेकिन बाकी समय तो बी अकेले काम किया होगा भाई ना। तो यानी कि देखो बी यहाँ पे भी है, बी यहाँ पे भी है, यानी कि बी अगर हम देखें तो नौ दिन काम किया है। नौ दिन अगर बी काम किया है तो किस एफिशिएंसी से किया होगा भाई, अपने दो ही एफिशिएंसी से किया होगा, यानी कि नौ गुणे दो, बी ने तो अट्ठारह काम निपटाए हैं भाई। टोटल काम हमारे पास तीस है तो तीस माइनस अट्ठारह कर देंगे तो आ जाएगा बारह काम। इस बारह काम को ना मेरे भाई दोनों मिलकर किए हैं, यानी कि बारह किस एफिशिएंसी से दोनों मिलके, जाहिर से नहीं सॉरी नौ दिन का तो ए का काम खत्म, बी का काम खत्म हो गया। ये जो बारह काम आया है ना वो केवल साथ वाले का आया है, साथ वाले का, साथ वाले में से वो भी केवल किसका, वो भी केवल केवल ए का। तो ए ने बारह काम किया है, किस एफिशिएंसी से किया होगा, तीन के एफिशिएंसी से। कितने दिन तक किया, चार दिन तक किया, यानी कि चार दिन तक ए और बी मिलकर सात काम किए, बाकी बचा नौ में से चार घटाएंगे तो पाँच दिन, पाँच दिन अकेले बी काम किया है। ठीक है ना, क्वेश्चन किसी प्रकार से पूछ सकता है। तो चीज़ों को एक बार फिर से समझते हैं हम। ए दस दिन में काम करता है तीन के एफिशिएंसी से, बी पंद्रह दिन में कार्य करता है दो की एफिशिएंसी से, तीस काम करते हैं दोनों। तो दोनों की टोटल एफिशिएंसी में निकल के आ गई पाँच। अब बोला जा रहा है नौ दिन तक दोनों साथ, नौ दिन में काम समाप्त हो गया, नौ दिन में काम समाप्त हो गया तो बताओ ए कितने दिन तक काम किया, यानी कितने दिन तक काम करने के बाद छोड़ दिया। तो आपको बताना है नौ दिन तक, तो मतलब बीच में ए ना छोड़ा, बी तो लास्ट तक बना रहा, यानी कि बी नौ दिन काम किया, यानी बी द्वारा टोटल काम कितना किया गया, दो की एफिशिएंसी से नौ दूनी अट्ठारह है, कुल काम तीस, तीस माइनस अट्ठारह करेंगे तो बारह आएगा, बारह वह काम होगा जो जो ए जो है साथ में किया होगा बी के, वो भी बी ए, ए वाला काम आया है निकल के, बी वाला तो हमने निकाल लिया अट्ठारह का अट्ठारह, तो आया जो बारह वो तीन की एफिशिएंसी से अगर ए करता है तो तीन चौके बारह, यानी चार दिन में काम किया होगा, यानी चार दिन दोनों मिलकर साथ में किए थे। इसे चार दिन बाद यानी चार दिन तक ही ए साथ दिया, इसके बाद वह छोड़कर चला गया। ठीक है मेरे भाई, अब इस प्रश्न को एक बार देखिए अच्छे से करिए, फिर इसके बाद थोड़ा सा एक क्वेश्चन इसी टाइप का सेम हूबहू मैं लेता हूँ। अब इस बार जो काम है ना मेरे भाई सोलह दिन में समाप्त होता है। कितने दिन में? सोलह दिन में समाप्त होता है। और ए और बी जो कार्य करते हैं कितने कितने दिन तक कार्य करते हैं दिन में? बीस और तीस दिन लगाते हैं इस बार, बीस और तीस दिन, क्रमशः बीस और तीस दिन लगाते हैं बस। अब डाटा थोड़ा सा बस चेंज हुआ है, क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन का टाइप वही है, बस डाटा चेंज हुआ। अब देखना जरा, सेम प्रश्न को हम लोग करते हैं फिर वैसे ही, बस देखना। ए जो है कितने दिन लगाता है, 20 दिन लगाता है, 20 दिन लगाता है, और बी जो है 30 दिन लगाता है, 30 दिन लगाता है। तो 20 और 30 का एलसीएम कितना होगा, 60 होगा। 20 तिहाई 60, 30 दूनी 60, यानी कि टोटल एफिशिएंसी 5 आ गया। तो इस टोटल की हमें आवश्यकता नहीं है, लेकिन निकाल लीजिए। अब बोला जा रहा है ए काम को छोड़ दिया, 16 दिन में टोटल काम समाप्त हो रहे हैं। जब ए काम को छोड़ रहा है मेरे भाई, तो टोटल 16 दिन तो बी किया होगा। टोटल काम हमारे पास 60 हैं, बी ने 16 दिन काम किया, बी छोड़कर नहीं गया है, इसमें से बी 16 दिन काम किया होगा। ए छोड़ दिया, कितने दिन बाद छोड़ा यही हमको पता करना है। तो जो बी भी 16 दिन तक काम किया होगा, बी तो छोड़ के जा नहीं रहा है। जब बी 16 दिन तक काम किया होगा तो 16 दिन का बी का काम 2 की एफिशिएंसी से 16 गुणे दो बत्तीस आ गया। 32 काम तो अकेले क्या किया होगा भाई, बी नहीं किया होगा। बी 32 काम किया है तो 60 माइनस बत्तीस कर देंगे, आ जाएगा 18। 18 आएगा ना भाई, 28 आएगा, 28 आएगा। ये 28 काम कौन किया होगा, ए किया होगा। कितनी की एफिशिएंसी से, 3 की एफिशिएंसी से। 28 भाई देख लो एक बार, 16 दूना बत्तीस, ठीक है। तो 28 काम यानी कि 3 से भाग लगा दोगे आप, तीन नौ सत्ताईस यानी एक बटे तीन, नौ सहित नौ एक बटे तीन दिन तक वह काम किया, इसके बाद काम को छोड़ दिया, यानी 9 सही एक बटे तीन दिन तक दोनों साथ में काम किए, इसके बाद काम वह छोड़ दिया। तो कितने दिन बाद वो काम छोड़ा था, 9 सही एक बटे तीन दिन बाद वो कार्य छोड़ दिया। तो आपका उत्तर यह वाला आ जाएगा। ऐसे निकालेंगे। इस प्रकार से प्रश्नों को हमने किया। अगर आपको थोड़ा सा सहज महसूस हुआ हो, लगा हो कि हमें थोड़ी सी डिफ़िकल्टी लेवल थी सर, तो देखिए भाई डिफ़िकल्टी तो कहेंगे नहीं हम, सॉल्व तो करना ही पड़ेगा, लेकिन मैं आपके इस तरीकों को आसान बना दूंगा। इस प्रकार से चीज़ों को मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। आशा करते हैं आप सभी इस वीडियो से संतुष्ट हुए होंगे। और क्लासेस आप भरपूर तरीके से करिए, कहीं भी भटकने की, कहीं भी पेड क्लास की लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं इतना आपको दावा कहता, दावा से कहता हूँ मेरे भाई, जितने क्लास मैं दे रहा हूँ आप अगर देख कर जाते हैं तो किसी भी बच्चे से कमज़ोर नहीं होंगे, बल्कि उससे ऊपर ही मैं, मैं दे कर जाऊँगा। 100% मेरा तैयारी पहले से करवाने का मतलब यही निकल, निकलना चाहिए कि आपका मैं UPTET के नोटिफिकेशन तक सारी चीज़ें कंप्लीट करा दूँ। एक बार कंप्लीट कराया जा चुका है, लेकिन ये दोबारा मैं कंप्लीट करा रहा हूँ। आप लोग अच्छे से काम करिए अपना और पढ़ाई करते रहिए। धन्यवाद। हो सके तो शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नए बच्चे के पास जिसको भेजेंगे, जिसके पास, उससे बोलना ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करो मेरे भाई। इस प्लेटफॉर्म पे आपको UPTET के भरपूर क्लास दिए जा रहे हैं, मज़े वाले। धन्यवाद।